7.2 प्रबोधन एनलाइटनमेंट अठारहवीं सदी वह युग था जिसमें यह लगने लगा था कि तर्क, विज्ञान और उद्यम की मदद से जीवन में सुधार आ सकता है और मनुष्य अज्ञान से ज्ञान की ओर जा सकता है। लेकिन ऐसी प्रगति तभी संभव होगी जब तर्क और विज्ञान किसी के वर्चस्व या सत्ता के आगे झुके या रुके नहीं। यानी ऐसी सामाजिक व्यवस्था हो जिसमें किसी का प्रभुत्व या वर्चस्व न हो और लोग अपने तर्क और ज्ञान के आधार पर निर्णय कर पाएँ। ये विचार प्रबोधन नामक वैचारिक आंदोलन के माध्यम से यूरोप में फैले। ये विचार इतने प्रभावी थे कि वे अमेरिकी व फ्रांसीसी क्रांतियों के प्रेरक बने तथा आज भी आधुनिक मानव की सोच पर हावी हैं। ऐसा नहीं है कि इन विचारों का विरोध नहीं हुआ या इनकी आलोचना नहीं हुई। हम आगे प्रबोधन की आलोचनाओं पर भी विचार करेंगे। प्रबोधन के विचारों को विकसित करने में मुख्य भूमिका फ्रांस के विचारकों की थी। इनमें प्रमुख थे वाल्तेयर, जन्म सन सोलह सौ चौरानवे, मृत्यु सन 1778 और दिदेरो, जन्म सन 1713, मृत्यु सन सत्रह सौ चौरासी। इनके अलावा स्कॉटलैंड के दार्शनिक डेविड ह्यूम, जन्म सन 1711, मृत्यु सन 1776 और अर्थशास्त्र के जनक एडम स्मिथ, जन्म सन 1723, मृत्यु सन 1790 को भी इसी श्रेणी में रखा जाता है। जर्मनी में प्रबोधन के प्रमुख दार्शनिक थे एमानुएल कांट, जन्म सन 1724, मृत्यु सन 1804। इन विचारों को फैलाने का श्रेय जाता है फ्रेंच भाषा में एम दिदेरो द्वारा संपादित व संकलित विश्वकोश को, जिसमें आज के खोजों व विचारों को सरल भाषा में प्रस्तुत किया गया था। आगे हम प्रबोधन के मुख्य विचारों के बारे में पढ़ेंगे।